इस ने तो बड़ी मचली फासली अरे इसने तो इसके साथ शादी कर ली अरे तो बिना उसका बैक्डराउंड जाने बिना कुछ जाने तुरा काला चित्ता खोल के रख दूंग याई तो तु अभी आयाशी करेगा तेरी गल्फिश्ट साथ निभाना साथिया टीवी सीरियल क कि मशूर गोपी बहु यानि देवलीना भटचार जी तो आपको याधी होंगी इस शो से सीधी साथी और आग्याकारी बहु बनकर उन्होंने सभी का दिल जीत लिया था लेकिन रियल लाइफ में उनका दिल जिम ट्रेनर शहनवाज शेख ने जीता है जो उनके अब पती ब लेकर देवलीना बूरी तरह से ट्रॉल भी हुई थी यहां तक के देवलीना के फामली के साथ भी अन्बन हुगे थी लेकिं तब भी देवलीना ने इन सब पर खूल कर बात कि थी और चोले तोड़ जवाब भी दिया था लेकिन एक बार फिट देवलीना को लेकर के ऐसी ऐसी खबरें सामने आने लग गई हैं जिसमें कहा जा रहा है कि देवलीना का रिष्टा खराब हो गया है जी हां और वो डाइवोर्स लेने वाली हैं देवलीना और शेहनवास अब अलग होने वाले हैं ऐसी खबरें सोशल मीडिया पर फैली हुई ह ऐसे में देवलिना भटाचार जी ने मौके की नजाकत को समझते हुए फारण इस मामले पर रियाक्ट किया है और उन्होंने अपने मेरिड लाइफ पर बात भी की है दरसल देवलिना भटाचार जी को लोग इसलिए ट्रॉल कर रहे थे क्योंकि उनका मानना था कि मुसलिम धर में शाधी करके वो खुश नहीं रह पाएंगी अब देवलिना भटाचार जी शेहनवाज शेक संग्शाधी करके खुश है या नहीं इसका खुलासा एक्टरोस ने खुद एक इंटर्व्यू में कर दिया है साथ ही ये भी बता दिया है कि उनका डावोर्स नहीं हो रहा है जी हाँ एक्टरोस ने बताया है कि शेहनवाज शेक संग्शाधी करके उनकी लाइफ कितनी बदल गई है एक्टरोस ने कहा कि मैं शेहनवाज संग्शाधी से पहले भी आज़ाद चुड़िया थी और अब भी हूँ और इसका पूर अग्रेडेट मेरे पती को ही जाता है अभी उसने मुझे ये मैसूस करने कभी नहीं दिया कि हम मैरेड है और ना ही शेहनवाज ने कभी मुझ पर घर की सारे जिम्मेदारिया डाली है हम सारे काम को एकवली बांट लेते हैं ताकि किसी पर जादा भार ना हो और मैं शेहनवाज से शादी करके बहुत खुश हूँ इतना ही नहीं उन्होंने ट््रॉलर्स को भी जवाब देते हुए कहा है लुपश करने को एसलिए वे लोगों को गिराने में लगे रहते हैं मैं जहां पर हूँ वहहाँ ये पहूंचने की सोच भी नहीं सकते हैं तो दिवलेना ने ये साफ कर दिया है कि शेहनवास शेक संग उनकी शादी काफी अच्छी चल रही है और वो कोई डावोर्स नहीं ले रही है वह आप बताईए इस खबर पर आपकी क्या राय है